सरल आकृतियों को नापना, भाग एक size of simple shapes part one. आज हम सीखेंगे आकृतियों को कैसे नापा जाता है और आकृतियों को नापने की ज़रूरत क्यों होती है।
वंदना, देखो मेरे पापा ने मुझे ये किताब दिलाई है।
ओह, ये तो बहुत बड़ी किताब है। मेरे पास भी एक बड़ी किताब है, ये देखो।
हाँ, ये भी बड़ी किताब है, लेकिन मेरी किताब ज़्यादा बड़ी है।
नहीं, मुझे तो मेरी किताब ज़्यादा बड़ी लग रही है।
देखो, मेरी किताब तुम्हारी किताब से ज़्यादा बड़ी है।
देखो, इस किनारे से तो मेरी किताब ज़्यादा बड़ी है।
अरे हाँ, एक किनारे से मेरी किताब बड़ी है और एक किनारे से तुम्हारी किताब बड़ी है। तो फिर किसकी किताब बड़ी है?
चलो मैडम से पूछते हैं।
हाँ, चलो। मैडम, हमें आपसे कुछ पूछना है।
पूछिए।
मैडम, हमारे पास ये दो किताबें हैं। हमको ये जानना है कि इन दोनों में से कौन सी किताब बड़ी है।
इसका पता लगाना आसान है। आप ये पता लगाने की कोशिश कीजिए कि इन दोनों में से कौन सी किताब को रखने के लिए ज़्यादा जगह चाहिए।
लेकिन उससे कैसे पता चलेगा कि कौन सी किताब बड़ी है?
आकृतियों को इसी आधार पर नापा जाता है कि वह कितनी जगह घेरती हैं और ये दोनों ही किताबें चतुर्भुज के आकार की हैं, मतलब दोनों किताबों में चार किनारे या भुजाएँ हैं।
इसका मतलब यह हुआ कि इन दोनों में से कौन सी किताब पड़ी है, ये पता लगाने के लिए हमें यह पता लगाना होगा कि यह कितनी जगह घेरती है।
हाँ,
लेकिन मैडम, कोई आकृति कितनी जगह घेर रही है, ये कैसे पता लगाया जाता है?
ये पता लगाना बहुत आसान है। इसके लिए हम वर्ग, square के आकार के टुकड़ों का प्रयोग करते हैं। ये टुकड़े आप कागज़, कार्डबोर्ड या प्लास्टिक के भी बना सकते हैं। मेरे पास प्लास्टिक के वर्गाकार टुकड़े हैं। इन टुकड़ों के सभी किनारे पाँच सेंटीमीटर के हैं। आप ये टुकड़े लीजिए और इनको किताबों के ऊपर इस तरह रखिए कि कोई भी टुकड़ा किताब से बाहर ना जाए और कोई भी टुकड़ा एक दूसरे के ऊपर ना रखा हो।
मैडम, पूरी तरह समझ नहीं आया। एक किताब को आप नाप कर बता दीजिए, अगली किताब को हम नाप लेंगे।
ठीक है, देखिए, ये आपकी किताब है। अब हम टुकड़ों को इस किताब के ऊपर इस तरह रखते जाते हैं कि टुकड़ों के बीच में कोई जगह खाली ना हो।
मैडम, किताब तो पूरी तरह टुकड़ों से ढक चुकी है, लेकिन इससे नाप कैसे पता चला?
पता चला ना, अब हमको ये पता चल गया है कि इस किताब को ढकने के लिए हमें 36 टुकड़ों की जरूरत पड़ी। अब इसी तरह से आप दूसरी किताब को नापिए, फिर आप खुद ब खुद बता दोगे कि कौन सी किताब बड़ी है।
ठीक है, अब हम दूसरी किताब को नापते हैं।
इस किताब पर इन टुकड़ों को मिलाकर इस तरह रखते जाते हैं कि कोई भी कार्ड एक दूसरे के ऊपर ना आए।
अब बताइए वंदना, इस किताब को ढकने के लिए आपको कितने टुकड़ों की जरूरत पड़ी?
इस किताब को ढकने के लिए हमें 35 टुकड़ों की जरूरत पड़ी।
अब बताइए किसकी किताब को ढकने के लिए ज्यादा टुकड़ों की जरूरत पड़ी?
मैडम, मेरी किताब को ढकने के लिए 35 टुकड़ों का इस्तेमाल हुआ, जबकि नेहा की किताब को ढकने के लिए 36 टुकड़ों की जरूरत पड़ी।
इसका मतलब मेरी किताब को ढकने के लिए ज्यादा टुकड़ों की जरूरत पड़ी।
तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि नेहा की किताब ज्यादा बड़ी है?
हाँ, क्योंकि नेहा की किताब उतनी जगह घेरेगी जितनी जगह 36 टुकड़े घेरेंगे और आपकी किताब उतनी जगह घेरेगी जितनी जगह 35 टुकड़े घेरेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि नेहा की किताब आपकी किताब से ज्यादा जगह घेरती है और इसलिए नेहा की किताब बड़ी है।
हम्म, अब समझ में आया कि क्यों हम कह सकते हैं कि नेहा की किताब मेरी किताब से बड़ी है।
इस तरह हम किन-किन चीजों को नाप सकते हैं?
जब भी आपको किसी आकृति का नाप पूछा जाए तब आप इस तरीके को इस्तेमाल कर सकते हैं।
कुछ उदाहरण दीजिए ना मैडम।
ठीक है नेहा, देखिए आप अपनी क्लास के डेस्क नाप सकते हैं। अपनी क्लास में लगे बोर्ड का नाप भी आप इस तरीके से ले सकते हैं। खेतों के नाप भी इसी तरह से लिए जाते हैं।
लेकिन मैडम, इस तरह नापने की जरूरत क्यों होती है?
देखिए वंदना, हर वस्तु की अलग-अलग उपयोगिता होती है और उसी उपयोगिता के अनुसार यह निश्चित किया जाता है कि उसका नाप किस तरह लेना है। जैसे आपकी क्लास के डेस्क बनाते समय इस बात पर ध्यान दिया जाएगा कि उस पर क्या-क्या रखा जा सकता है। जितनी ज्यादा वस्तुएं उस पर रखी जा सकती हैं, वो उतनी ही उपयोगी हो जाएगी। इसलिए आपकी क्लास की डेस्क को नापने के लिए हम ये नापेंगे कि वह कितना स्थान घेरती है। ठीक इसी तरह खेत की उपयोगिता भी इस बात पर निर्भर करती है कि उसमें कितने पौधे लगाए जा सकते हैं। यदि खेत छोटा है यानी कम जगह घेरता है तो उसमें कम पौधे लगाए जा सकते हैं और खेत यदि ज्यादा जगह घेरेगा तो उसमें ज्यादा पौधे लगाए जा सकते हैं। इसलिए खेत में भी यही नापा जाता है कि वह कितनी जगह घेरता है।
समझ गई मैडम।
मैडम, क्या आप हमें ये टुकड़े दे सकते हो? हम इनसे बहुत सी चीजें नापेंगे।
क्यों नहीं वंदना, ये आप अपने पास रखिए और इससे अलग-अलग वस्तुओं को नाप कर देखिए।
धन्यवाद मैडम।
अब हम बहुत सी चीज़ों को नापेंगे।
आज आपने सीखा कि आकृति को नापने के लिए यह पता लगाया जाता है कि वह कितनी जगह घेर रही है और कुछ वस्तुओं जैसे खेत, डेस्क, मेज इत्यादि को नापने के लिए उनके द्वारा घेरे गए स्थान से नापा जाता है।